मारिया का जन्म 7 मौंबर 1867 को पॉलिन के वार्सा नामक शहर में एक शिक्षक परिवार में हुआ था उस वक्त लड़कियों को केवल स्कूल तक पढ़ाने का चलन था शिक्षिका होने के कारण मा अपनी चारों लड़कियों को उच्छ शिक्षाद देना चाहती थी मारिया सबसे छोटी थी वहत 10 साल की थी तभी मा का टीवी से निधन हो गया मा के सपनों को साकार करने के लिए उसने तीनों बहनों को पढ़ाने के लिए आया की नौकरी की फिर जो भी खाली समय मिला उसमें गड़ित और भातिकी की पढ़ाई की कुछ बचत हुई तो उच्छ शिक्षा के लिए पैरिस चली गई पिता से पढ़ाई का खर्च ठीक से ना मिलने के कारण कुछ दिन उन्हें ब्रेड और चाय पर काटने पड़े तो कई अंगिनत राते भूके पेट काटनी पड़ी जरूरी खर्च के लिए पैरिस में नौकरानी का काम किया विप्रित हालात में भी पढ़ाई इतनी तनमयता से की भौतिकी तथा गड़ित में कक्षा में सर्वोच अंकला कर पैरिस स्विश्वे विद्याले प्रथम महिला प्रोफेसर बढ़ने का गौरफ हासिल किया वहीं पीरे ख्यूरी नामक एक गरीब पैग्यानिक से मुलाकात ही जो बाद में शादी में बदल गई एक संतान को जन देनी के बाद दोनों ने अपने घर के पास लकड़ी की एक प्योगशाला बनाई यही पर उन्होंने रेडियम की खोज की जिस पर उन्हें सन 1902 का भौ पूरसकार वाली प्रत्थम दग्यानिक भी बनी उनकी एक स्रे की खोजने लाखों को जीवन दान दिया लेकिन उसी की किरने यानिकी रेडियेशन आखिरकार मारिया का काल बन गई माता-पिता पैहन भाई पती और अपने संतानों सहित समाज के लोगों पर प्यार और ममता करने उच्छावर करने वाली मारिया बाद में मैडम क्यूरी के नाम से मशहूर हुई